नमस्कार सिच्छारत है मैं डाक्टर सासी भूशनामतर पाठी सहाई प्राध्यापक भूगोल उत्तर पुदेश राजय स्टेंडर्न मुक्त लिश्वी द्याले प्रयागराज आप सभी का भूगोल की इस कच्छा में स्वागत है असनातक भूगोल दुतिय समेस्टर कार्टोग्राफी UGGO102 का पेपर मैं आप सभी के शमच लेकर प्रस्तित हुआ हूँ यह पेपर भूगोल के प्रायोगी पेपर की रूप में जाना जाता है अधिकांस विश्विद्याले परामपरागत प्रडाले में इस पेपर को हम लोग प्रैक्टिकल के तहप पढ़ते हैं इसलिए मैं इस पेपर के मुख्य चीज़ों को लेकर आपके समझ उपलद हुआ हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भूगोल भूतल पे पाए जाने वाले भूतल के भूशरूपो प्राकृतिक भूशरूपो सांस्कृतिक भूशरूपो इन सभी के मद्ध जो जटिल अंतरसंबंध पायाता है इन अंतरसंबंधों का अध्यन भूगोल करता है चुकि हमारी प्रत्वी बहुत ब्यापक है धरातल बहुत ब्यापक है इसलिए इस ब्यापक धरातल को मान्चित्र की सहायता से हम लोग उसका अध्यन करते हैं क्योंकि एक भूगोलवित्ता या बैज्यानिक या सुधार्ति के लिए धरातल के हर छित पर पहुंचना आशान काम नहीं होता है बहुत दुरूहकार होता है और जब तक हमारे सामने धरातल के सभी भूद्रिस्त हमारे सामने उपस्थित ना हो हम देखना लें तो फिर उसके बारे में अध्यन करना बहुत कठिन काम हो जाता है तो यह है आसान करता है हमारे लिए मान्चित्र आप सभी मांचित्र से परचित होंगे, व्योहारी जीवन में हम सभी लोग प्रति दिन मांचित्र का उपयोग करते हैं, इसलिए ये सारे हमारे काम को बहुत आशान कर देता है तो मांचित्र क्या है? सबसे पहले हम दो मांचित्र के बारे में समझ लेते हैं, मांचित्र संपूर्ण धरातल या उसके किसी भाग को मापनी की सहायता से विभिन प्रच्छेपों के द्वारा प्रतीकों के माध्यम से ब्यक्त किया जाता है मांचित्र में जैसी धरातल की विशेष्टाएं होती है, धरातल का जो मूल सरूप होता है, उन मूल सरूपों को हम विभिन विध्यों के द्वारा मांचित्र करते हैं और यह मांचित्र का कार होता है मापनी के द्वारा मित्रों मापनी एक साधारन उदारन से हम समझते हैं कि आखिर में मापनी होता क्या है हम सभी प्रति दिन अपने मुवाइल फोन का उपयोग करते हैं हम जब किसी वस्तु का किसी धरातल का या कहीं का भी जब हम एक फोटो खीशते हैं तो वह हूबहू उस फोटो में जैसा वह धरातल वह वस्तु जिसका भी हम फोटो लेते हैं वह हूबहू उस रूप में उस फोटो में अंकन अंकित हो जाता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है तो आप देखते हैं व्रिस्तिरत भाग का एक बड़े भाग का हम लोग छोटे भाग में उस फोटो को अंकित कर लेते हैं और वह फोटो हूब भै होता है फिर उसको हम लोग बड़ा छूटा करके इस्तेमाल कर लेते हैं यही काम हमारी मापनी करती है तो क्यों ऐसा कर लेते है, ऐसा हम इसलिезжे कर लेते हैं, क्योंकि जिसका भी हम फोटों खीचते हैं, एक अनुपात में वो चाहें छूटा हो जारा है, यह बढ़ा हो जारा है, इस कारण से उसका मूल सरूप वैसे ही वैसे रहता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है यह काम मापनी के द्वारा होता है, इस मापनी का उप्योग करके हम लोग मांचितर का कार करते हैं सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर में मापक होता क्या है मापक मांचित्र में प्रदर से कि इन ही दो बिंदों के 20 की दोरी जैसे आप भारत का मैप ले लिए भारत के मैप पे कोई दो अस्थान ले लिए उन दो अस्थानों के 20 के में जो मांचित्र पे दूरी है उसी यहाद मोनों के विच का यह उता है अनपात सामान सब्दों में होनता है कि मानशीत में कि प्रद्र्सक इन दोबिंदों के वीच की दूरी तथा धरातल पर अफ्था रो पर वास्तविक रूओ से उन text की दूरे के मद्ध का अनपात होता है मापनी मापनी वराबर मांचित पर दो बिंदों के बीच की दूरी बटे धरातल पर उन्हीं दो बिंदों के बीच की दूरी तो इस प्रकार से विभिन विद्वानों ने मापनी को परिवासित भी किया है जिसमें मांखाउस महोदे ने कहा या उस सम्मंध को वेक्ट करती है जो मांचित पर किरी दो बिंदों के बीच की दूरी तथा मांचित पर उन ही दो बिंदों के बीच होता है रावरेन्शन महोडि ने बताया है उस्तुफ्ता तथा प्रत्निधित द्धरातल प्रत्निध्ध उस अनुपात के रूप मेश안चित पर उसका पुदधर्ष Kuran मापनी बराबर मांचित पर किनी दो बिंदों के बीच की दूरी बटे धरातल पर उन्हीं दो बिंदों के बीच की दूरी तो कोई एक अस्थान आप ले लीजे, जैसे हम देखते हैं, वास्त्विक धरातर हमारा बहुत ब्रिस्त्रित है, इसको एक छोटे से कागज पर दर्साना आसान नहीं होता है, और इस छोटे कागज पर इसका अंकल इसी मापनी के साहता से ही संभो हो पाता है, जैसे आपको प अब आईए हम देखते हैं कि इस मापनी का प्रदर्सन कैसे किया जाता है, क्योंकि जब भी हम मान्चित्र बनाते हैं, तो उस मान्चित्र के नीचे हमको देना होता कि मेरी मापनी क्या है, अगर मान्चित्र के नीचे मापनी नहीं है, तो उसको मान्चित्र नहीं माना जात जब तक उसके नीचे उस मापनी का अंकन नहीं क्या रहा है तो इसके जो प्रदर्शन की विधिया मुख्य रूप से तीन विधि हैं जिसमें एक है कथनात्मक विधि यह सबसे आसान विधि है जब भी हम कोई भी मापनी जिसका हम निरधारण करके जब उसके द्वारा मांच मील तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं इसको लिख देते हैं इसलिए इसको कथन मापनी कहते हैं तो मांचित पे एकदम नीचे कथन के रूप में लिख दिया जाता आप सभी लोग इसका इस्तिमार करते हैं लेकिन अब समस्या क्या है कठिनाई क्या है कठिनाई यह है कि जो भी हम मांचित बनाते हैं जब उसका हम सामानुई करार विस अस्तर पर करते हैं तो ये समस्य आती है फिर उस मांचित का हम उस मापक का दूसरे रूप में उपियो नहीं कर पाते हैं तो जैसे ही हम मांचित को बड़ा या छोटा कर देते हैं, उसका मूल सुरूप बदल जाता है, तो इसलिए देखने में तो यह आसान है, लेकिन इसका सबसे बड़ा दोस है, इसको बड़ा या छोटा करने पर इसकी मापनी बदल जाती है, दूसरा है प्रदर्सक भिन या इस है या संख्यात्मक बिधी है, जिसमें इस बिध में मांचित्रियों धरातल पर मापी गई दूरियों को एक अनुपात की द्वारा प्रदर्सित किया जाता है, जैसे वहां हमने कथन के रूप में लिख दिया था, अब यहां हम उसको क्या करते हैं, कि मांचित्रियों धरात जो मापी गई दूरिया होती हैं उसको अनुपात या भिन्ने के रूप में हम लोग लिख देते हैं जैसे माल लिया हमने कथर मापनी में लिखा एक सेंटीमीटर ब्राबर एक किलोमीटर तो इसको जब हमें प्रदर्सक भिन्न में बदलना रहेगा तो हम इसको क्या करेंगे एक अनुपाते एक लाख या एक बटे एक लाख तो इस प्रकार से प्रदर्सक भिन्न बराबर होता है मान्चित्र की इकाई दूरी बटे उन्हीं इकाईों में धरातल पर मापी गई दूरी इसी के अनुपात को प्रदर्सक भिन्न कहते हैं अब इस बिदी का सबसे बड़ गुन है कि किसी भी देश की मापक पडाली की अंसार मान ग्याग कर इसको उस रूप में बदला जा सकता। जैसे आप जानते हैं जो मापक पडालियां है मीटरिक पडाली है, बृटिस पडाली है और अनेक देशों में अन्यन पडाली जैसे रूस में पायल्ट्स तो हम जब इस मापनी को इस संख्यात्मग रूप में आर्यक की रूप में लिख देते हैं तो हमें उनके आधार पे बदलना आसान हो जाता है लेकिन इसकी भी सबसे वड़ी कमी यह हो जाती है कि जब भी हम उस मानचित्र को बड़ा या छोटा करते हैं तो उसकी भी मापनी बदल जाती है तो वह मानचित्र तुरुटिपूर हो जाता है इसलिए हूबहू उसी आकार प्रकार के मानचित्र के उप्योग के लिए यह विधी आसान है तीसरे विधी है जब भी मापनी के आधार पर करते हैं उसका हम रेकि रूप में प्रदर्शन कर देखा होगा जब भी आप एटलस पर कोई भी मानचित्र तेखेंगे तो आप देखेंगे नीचे आउपर कहें इंडेस बना रहता है और उस पे एक रेखा के माध्यम से वह मापनी दर्साई गई होती है इसका लाब क्या है इसका लाब यह है कि जब भी हम मांचित्र को बड़ा या छोटा करते हैं तो वह रेखिक मापनी भी उसी अनुपात में बड़ा या छोटा हो जाती है इसलिए वह मेरे हमारे लिए आसान हो जाता है और इस रहेखिक मापनी को ही इस आलेखी मापनी को ही हमें पढ़ना और समझना है अब आईए जैसे हमने तीन विधि अभी पढ़ी कथन मापन प्रदर्सक भिन और आलेखी हमने कथन मापन में पढ़ा कि 1 cm2.10 km हमने मांचित्र बनाया उसके नीचे इंडेक्स में हमने लिख दिया 1 cm2.10 km अब इसको अगर हम प्रदर्सक भिन में बदलेंगे तो इसको क्या लिखेंगे एक अनपाते दस लाख क्यों क्योंकि एक किलो मिटर में एक लाख सेंटी मिटर होते हैं तो दस किलो मिटर में कितने होंगे दस लाख सेंटी मिटर होते हैं इस प्रदर्सक भिन्न के आधार पर हम इसकी रचना करते हैं हम क्या करते हैं इसकी रचना करते हैं और इस मापनी को इस मापक की द्वारा हम लोग दिखाते हैं अब जो आरेखी मापनी के माध्यम से हम लोग दिखाते हैं जब भी आगे और रेकल में भी हम चर्चा करेंगे, अभी आप यहां पर समझ लिए, आरेकी जो मापनिया होती हैं, इसके कुल दो भाग होते हैं, एक होता इसका प्रार्थमिक भाग और दूसरा होता इसका दुतियक भाग. कि आब इसकी प्रार्थमिक भाग में कि जो ऐसे कि मापनी चुन जिखाते हैं उसको दिखाते हैं और फिर क्या करते हैं कि अब ख surfi प्रकार से मापनी प्रदर्शन की यह तीन विधियां हैं इस आलेखी विधि को और आगे हम विभिन रूपों में देखेंगे और समझेंगे अब आरेखी मापनी आरेखी मापनी की रचना कैसी की जाती है कुछ उसकी विधियां है कुछ उसके लिए मानदंडों की जानकारी होना जरूरी होता है कि कैसे हम इसकी रचना करें तो सबसे पहले मापनी की रचना करते समय ध्यान देना होता है किस कागज पर उसका हम रचना कर रहे हैं हम अमोमन क्या करते हैं इसके लिए ड्राइंग पेपर का इस्तेमाल करते हैं और उस कागज के साइज के अंसार हमें मापनी की रचना करनी होती है तो रचना करते समय यह हमको ध्यान देना होता है क्योंकि आप जब हम लोग स्केल का उप्योग करते हैं माप करते हैं सकेल क subdivyog करते हैं और आप देखेंगे इस स्केल में एक तरफ सेंटी मीटर में दूरिया दी होती है और एक तरफ इंच में दी हुई होती है। तो हम जब भी सेंटी communal में बनाते हैं तो अधिकल कस न लंबाई का हम लोग चैन करते हैं, वो 12-16 cm के आसपास होना चाहिए, यह बहुत आदर्स माना जाता है, फिर उस रेखा की लंबाई को ज्याद कर लेने के बाद उसको क्या करते हैं, उसको हम विभिन उप विभागों में विभाजित करते हैं, और उस रेखा की जो बाई और क प्रथम खाने को छोड़ कर सून लिखा जाता है, और इस सूने के वाई और के खाने को गौर्ड विभागों में विभाजित कर दिया जाता है, और मापत के प्रदर्सित जो हम धरातली दूरी को प्रदर्सित करते हैं, हम उसको हमेशा पूर आंक में रखते हैं, वो चाहें है इक गड़े और जिसमें हम लोग क्या करते हैं माल्या हम को किसी में पांच फार में विवाजित करना करेंगे profitable हुआर अब में आत purity कर लेंगे और जितने हम को उत में भाग करेंगे जितना मां अगा उतने बावर बूप से रोल को सब्सकें करेंगे हैं जयामित्ये विधी, जयामित्ये विधी में दो विधेया, एक नियून कोण विधी, एक सम कोण विधी, अब नियून कोण विधी में हम क्या करते हैं, मालया हमें किसी रेखा का, मालया ये रेखा हमें लिए, अब इस रेखा ख already supposed to conduct 5 sh 0, करना है कित्ध बाब बिभाद का पांच माग उप स्भाण क stiff तो हम क्या करते हैं हम इस पर न्यून कोल बनाती हुई एक ऐसकी समंहानालं तर हमको किस्नि भाज़ाद करता पांच भाजelnोर प्रकार लेंगे और उसमें एक कोई समान दूरी ले लेंगे और उस दूरी को लेकर क्या करेंगे इसको हम पांच भागों में बाट देंगे अगर आपको पांच भागों में बाटना है तो आप पांच करेंगे छे में बाटना है यह आपके ओपर निर्भर करता है ठीक है अमाले यह A B रेखा है और यह A B C रोगा है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा D E F G और H ठीक है अब हमको इसको पांच भागों पे विभाजित करना है तो यह पांच भागों गया अब यहां से हम क्या करेंगे इसका अंतिमसीरा और इसका अंतिमसीरा इसकेल की सहारे से हम क्या करेंगे इसको हम लोग मिला देगे ठीक है इसकेल के सहारे और इसको हम क्या करेंगे मिला लेंगे फिर इसकेल के सहारे इसी के समानांतर इसकेल को हम लोग समानांतर खिसकाएंगे और इसी सहारे फिर हम दूस तो यह आपका पांच भाग हो गया ठीक है और एक खाने को छोड़कर हम जीरो यहां लिखेंगे एक दो तीन और ठीक है तो इस प्रकार से हम इस नियून कोण विधी का उपयोग करते हुए हम क्या कर सकते हैं इस रेखा को बराबर भागों में विभाजित कर देते हैं हमको प आपर करें, चैने नीचे करें और इसको बहुत हलके शेट से आपको बनाना होगा क्योंकि बाद में इसको फिर आपको मीटा देना होगा अब यह जो आरेखी मापनी है यह पónम्म लाक हे इसको शामान रूपों में 4 भागों में माता जाता है एक S.A.D. dega. मापग, एक साधारर मापग, दूसरा तुलनात्मग मापग, तीसरा कड़ोत या विकड़ मापग, और चौथा वरनेक मापग. आलेखी मापणी के ये मुख्य रूप से चार प्रकार होते हैं, जिसके द्वारा हम लोग मापणी का आंकन करते हैं. अब बारी बारी से हमें एक प्रकार को पढ़ना होता है. सबसे पहला है साधारर मापणी, क्या होती है साधारर मापणी? साधारर मापणी में अधिक से अधिक दो इकाईयों में दूरियां पढ़ी जाती है, जैसे हमारा स्केल होता है, जिसका हम लोग इस दिमाल करते हैं. अब उस स्केल में आप ईसको सादारण मापनों मान सकते हैं, उसका उदारन नो हो सकता है, तो इन सादारण मापनी में अधिक से अधिक दो इकायों में दूरिया. hema पर प्रदर्शित की जाती हैं, जिसे माल है, समझते हैं, प्रस्ण से हम लोग समझते हैं कि कैसे इसकी प्रचना होगी, ठीक है, एक प्रस्ण है, ऐसे प्रस्ण दिया रहता है, उस प्रस्ण के आधार पे आपको मापनी की रचना करना है, जब आप लोग मुख्य परिच्छा देखते हैं, तरमनल की मुख्य परिच्छा डेते हैं तो इस में प्र紧न को da इससे प्रस्न में वी इसी प्रकार के पांचju जाते हैं और फिर इन प्रशन के आधार पे आपक वापनी की रचना परनी मुत ⁠ Is he can Leon's not G7 में आपकी जरी से जाशन कीजिए आप सेंटीमीटर में पढ़ लेते हैं, इंच में पढ़ लेते हैं, लेकिन इन मापक के सारे हमें धरातल की दूरी पढ़नी होती है, ये मापनी रचना तो हम इसके आधार पर करेंगे, लेकिन हमको जो दूरी पढ़नी होती है, वो वास्तविक धरातल की पढ़नी होती है, त तो हम लोग सरल मापनी से जो हमारा स्केल होता है, इसके द्वारा हम इस मापनी को नहीं पढ़ सकते हैं। तो इसके लिए हम को क्या करना होता है? मापनी की रचना करनी पढ़ती है। और वह विधी आपको समझना है कि कैसे इस मापनी की हम रचना करते हैं। अब प्रदर्सक भिन ने दिया हुआ है, इसके पहले हमने बताया कि आरेखी मापनी कैसे बनती है, कौन-कौन से चीजों को आपको ध्यान में रखना पड़ता है, उसको बनाने के लिए उस रेखाओं का भी भाजन कैसे करना होता है, उसी चीज को हम लोग यहां पे टेटेल म समझेगे, प्रस ने दिया हुआ है प्रदर्सक भिन, इसको हम साथ में आरेख करते हैं, प्रदर्सक भिन एक बटे पांस, ठीक है, प्रदर्सक भिन में एक चीज और हम आपको बता देते हैं, प्रदर्सक भिन हमेशा, प्रदर्सक भिन हमेशा, हमने भी बताया, मांचे तक की दूरी और बटे धरातल की वास्ति दूरी, तो प्रदर्सक भिन हमेशा, इसका जो अंस होता है, वो हमेशा एक होता है, अंस इसका हमेशा एक होता है, और जो इसका अंस है, ये मान्चित्र की दूरी को प्रदर्शित करता है प्रदर्शक भिन्द का जो अंस होता है ये मान्चित्र की दूरी को प्रदर्शित करता है और जो इसका हर होता है वो क्या करता है आपके वास्तविक धरातल की दूरी प्रदर्शित करता है अब अगर ये सेंटीमीटर में है तो ये भी सेंटीमीटर में होगा ये इंच में है तो ये भी इंच में होगा यानि दोनों समाल उकाई में दोनों के मान होते हैं वो चाहें आपके सेंटीमीटर में हो चाहें इंच में हैं दोनों बराबर होते हैं और इसका जो अंस होता है वो हमेशा एक होता है हमेशा एक होता है और हर तो कि यह दोनों क्या है अनुपात है किसका मांचित्र का और वास्तवित धरातल तो आप देख रहे हैं यहां पर प्रदर्स्तक भी ने लिखा हुआ है एक बटे 500 जानी मांचित पर एक सेंटीमीटर दूरी प्रदर्सक करती है अब यह आप पंदरा भी माद सकते हैं बारा भी माद सकते हैं जैसा आपको बनाना हो लेकिन आपको ध्यान में रखना है जो भी मानेंगे इससे गुड़ा करने पर जो भी मानाए वो हमेशा पूर रंक में आए दस्वरों में ना आए तो उससे हमारे लिए मापनी की रचना आसान हो जाएगी और वो अधिक सुध्ध होगी ठीक है तो इससे हमने गुड़ा के कि पचहत्तर सो सेंटी मीटर अब इसको मीटर मीट बदल सकते हैं चुकि आप सब जानते हैं कि एक मीटर में सो सेंटी मीटर होते हैं तो इसको भाग दे देंगी तो क्या जाएगा पचहत्तर मीटर यानि जो पंदरह सेंटी मीटर की रेखा है यह कितनी दूरी प्रदर्शित करेंगी 75 किस के आधार पे इस प्रदर्शक भिन्ने के आधार अब इसके आधार पे आपको क्या करना है इस साधार मापकनी की रचना करने है कि अब उसी मापक के आधार पे मैंने ये जो फिगर लगा हुआ है इस साधार मापक की रचना की गए हैं अब आप सभी को समझना है कि यह कैसे इसकी रचना कीए तो अभी हम लोगों ने देखा कि प्रस्न के अंसार हम लोगों ने देखा कि 15 cm की दूरी दिखा रही है 75 meter कितने meter दिखा रही है 75 meter अब इसी के आधार पे हमको इसकी रचना करने अब हम क्या करेंगे अपनिया स्केल लेंगे उसमें 15 सेंटीमीटर की एक रेखा हम क्या करेंगे कितने सेंटीमीटर की 15 सेंटीमीटर की 15 सेंटीमीटर की एक रेखा खीच लेते हैं अब 15 cm की दिखा कितने मीटर को दिखा रहे हैं, 55 मीटर को, तो ये पूरी दिखा कितना दिखाएगी, 75, 75 मीटर, ठीक है, कितना दिखाएगी, दोबारा इसको देखते हैं, 15 cm की देखा खिशते हैं, तो ये दिखाएगी कुल्मिला के, 75, 75 मीटर, ठीक है, 75 मीटर दिखाएग अब इस 75 मीटर को कुल मिला के ये 15 सेंटी मीटर की रेखा है इसको अगर हम बाटना चाहें तो कुल मिला के हम इसको बाट सकते हैं 5 भागों में ये 6 भागों जितने भागों में आपको बाटना हो बाटना हो तो अगर हम 5 में 5 भागों में बाटना हो तो आलेखिम आपने के रेस्ना करते हैं, तो जीरो यहां पर नहीं लिखते हैं, बल्कि एक कालम छोड़के, जीरो हमेशा यहां लिखते हैं, ठीक है, तो यह चुकि 75 है, तो एक कालम कितना करेगा, 15 मीटर, तो 15, 30, 45, और यह हो जाएगा आपका 60, क्यों क्योंकि एक भाग आपका इधर है, यह, खीक है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, पांच भागों में विभाजित करते हैं, अब कोई एक, रेखा हम ले लेते हैं, इधर, और समान दूरी की, और उसको मिलाटे होए क्या करते हैं, हम जो भाग यहां पे काटा है इसको क्या करते है सीधे हम लोग मिला देटे हैं UChy कि इसको हम मिला सकते है ठीक है है हम को रचना करनी है यह तो देसी मीटर की दूरी पाढ़नी है प्रसले के आधार पे तो आप सभी जानते हैं कि एक मीटर में कितने डेसी मीटर होते हैं दस डेसी मीटर होते हैं तो इसको हम क्या करते हैं इस भाग को हम लोग बराबर पांच भागों में विभाजित कर लेते हैं ठीक है पांच बराबर भागों में हम लोग इसको जैसा हमने उपर विवाजित किया है इसको विवाजित कर सकते हैं चुकि यह पूरा एक कालम एक भाग जिसको प्रात्मिक भाग करते हैं एक प्राठ्व में भाग कितने दूरी दिखा रहा है 15 मीटर की दूरी दिखा रहा है तो ये पूरा कितना दिखाएगा अगर इसको डेसी मीटर में हम भोक करेंगे तो ये आपका पूरी देखा दिखाएगी 150 डेसी मीटर ठीक है तो इसको हम बराबर बाढ़ सकते हैं 30, 60, 90, 120 और 150 ये दूरी क्या हो जाएगी डेसी मीटर क्या हो जाएगी दूरी तो इस आधार पे हम इस प्रदर्सक भिन्द के आधार पे साधार मापनी की रसना करते हैं जिसके द्वारा हम लोग मीटर और डेसी मीटर में दूरी पढ़ सकते हैं चुकि ये आरेखी मापनी है तो इसके लिए इसको हम लोग बनाते समय हमको ध्यान रखना होता है कि बहुत सच्छ है देखने में ये आकर्शक लगे सुन्दर लगे हर इसकी चीजे असपस्ट हो तो उसके लिए क्या करते हैं हम लोग इसको चाहें तो आप इसको दो भाग ठीक है यहां पर इसको इस प्रकार से दिया तो अलग-अलग रूप में आप इसको बना सकते हैं तो यह हो गया आपका साधारण मापनी जिसकी रचना हमने इस प्रदर्शक भिन क्या धार पर की है अब इसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं मीटर और डेसी मीटर में दूरी पढ़ सकते हैं अब माल लिया हमको पढ़ना है 30 मीटर और 120 डेसी मीटर की दूरी हमको पढ़ने है तो हम क्या कर सकते हैं यहां से यहां तक 30 मीटर है और यहां से यहां तक 20 डेसी मीटर है तो यहां से यहां तक जो दूरी होगी तो क्या होगी कुक्wij Kann Oracle 30 yet पूछ एक सो बीस to East इस परकार से एकिस्की सांपा से मीं नदीसि करें अच् सकते हैं तो चुंकर यह बहुत अपनी में सॉझा लेकिन तुलनात्मक मापनि वह रेखिये मापनी है जिसमें एक से अधिक माप प्रडालियों में दूरियां प्रदर्शित की जाती हैं और विभिन माप प्रडालियों का आपस में तुलोना भी किया जाता है। अलग-अलग मापनी में प्रदर्सक करने वाली दूरियों एक ही प्रदर्सक भिन से बनाई जाती है ठीक है तो तुल्लात्मग मापनी में हम एक से अधिक एक ही प्रदर्सक भिन पर एक से अधिक मापनियों की रचना करते हैं और उनका आपस में हम लोग तुल्ला कर लेते है आईए इसको भी हम लोग एक प्रसुन के माध्यम से देखें कि कैसे तुलनात्मत मापनी की रचना होती है क्योंकि आपको जो सीखना है यह बिधी सीखनी है कि कैसे इसकी रचना की जाती है यहां भी हमने प्रसुन दिया है प्रदर्श्तक भिन एक अनपाते 36 पर एक तुलनात्मत मापनी की रचना की जिस पर गज फित तत्था मीटर और डेसी मीटर में दूरिया पढ़ी जा सके तो आपको तुलनात्नों मातनी की रचना करनी है जिस पे आप देखे एक गज और फिट इस पे… गज और फिट और मीटरह कर देशी아니ल परदर्सक्त क्भी नेकी है लेकिन मापक पड़्या भिन भिन वरिल गज और फिट और मीटरह देशिं इसको कैसे बनाते हैं? अब इसको बनाने के लिए, हम क्या करते हैं, ज alphabet की या क्रते हैं के सब्से पहले माल्या हमको बनाना है गज ओर फििट, गज और फिट, इसके रचना के लिए सबसे पहला काम क्या करते हैं। प्रदर्स्तक भिन को लेते हैं, प्रदर्स्तक भिन को दिया हुआ है, एक अनपाते 36, ठीक है, एक चीज और यहां आपको ध्यान देना होता है, जब भी आलेखी मापनी की रचना करते हैं, तो अगर दूरी हमको दिखानी है, गज, मील, हरलांग, ठीक है, इसमें अगर हमें दूरी दिखानी है, तो इसको बनाते समय हम लोग हमेशा क्या करेंगे, इंच का इस्तेमाल करेंगे, और जब आपको किलो मीटर, हेक्टो मीटर, देका मीटर, ठीक है, इन सब की रचना करनी है, तो उस समय हम लोग क्या करते हैं, सेंटी मीटर का उप्यो करते हैं, तो अब सब से पहले हमें गज और फिट की दूरी अब पढ़ने के लिए मापनी की रचना करने इसकी रचना एकदम जैसे सरव मापनी होती वैसे ही होती थोड़ा बहुत अंतर है इसको हम लोग आगे समझेगे गज और फिट मापनी के लिए क्या करेंगे प्रदरसक भी न हमने ले लिया तो अब प्रदरसक भी न अगर हम इसको माल लिया एक अनपाते छत्य सर अब एक इंच की दूरी मांचित पर एक इंच की दूरी धरातल पर 36 इंच की दूरी को दरसा रहा है ठीक है तो चुकि एक गज में 36 इंच होते हैं अब मापनी रचना करने के पहले एक चीज और आपको ध्यान रखना पड़ेगा आपको इन सभी माप प्रडालियों की जानकारी भी होने चाहिए कि एक किलो मीटर में कितने मीटर होते हैं कितने सेंटी मीटर होते हैं कितने हेक्टो मीटर होते हैं कितने डेका मीटर होते हैं या एक मील में कितने फरलांग होते हैं ठीक है कितने गज होते हैं तो यह सारी चीजें भी आपको जाननी चरूरी होती है अब चुकि एक इंच वराबर एक इंच दूरी मांचित के एक इंच की दूरी दिखा रही धरातल के 36 इंज की दूरी तो इसको हमें चुकि यहां गज और फिट में दिखाना है तो हमको क्या करने को इसके मान को हमें गज और फिट में बदलना होगा ठीक है तो चुकि एक गज बराबर 36 होता है इसलिए इस हिसाब से एक इंज की दूरी का पांच गज को 6 इंज की दूरी के दिखाएगी मिदblue को तीक है ये आप के ऊपर रहे हैं कि आप 5 लेते हैं या छे लेते हैं आप इसके लियी ह adesso तो सबसे पहले हम लोग पड़ते हैं कि गज और फिंट की काई से रचना होते हैं फिर हम दूसर 223 Merc हमलोग क्या करते हैं गज और फिंट मापनी की रचना करते हैं जिसका प्याकिया हमने जोशनर सीमेंवर्ट किया हुआ तो क्या करने या हमें 5-ỗ इंच की 5 इंज की ठीक है अब 5 इंज की रेखा है तो एक एक इंज पर इसको 5 भागों मैं आप यो आज़ित कर सकते हैं तो कर देगे 5 भागों की आज़ित 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है 1, 2, 3, 4, 5 ये दूरी कितना दिखाएगा ये 5 गज ठीक है, कितनी दूरी दिखा रही है ये पूरी रेखा पांच इंच की रेखा, पांच गज दूरी को दिखा रही है ठीक है, तो 0 यहाँ पे लिखेंगे 1, 2, 3, 4, ठीक है तो गज को पढ़ने के लिए हमने इसमा अपनी की रचना कर दी अब हमको क्या पढ़ना है, अब हमको पढ़ना है, फिट क्या पढ़ना है, फिट अब इसके लिए आपको पता होना चाहिए, कि एक गज में कितने फिट होते हैं तो आप सभी जान दें, एक गज में 3 फिट होते हैं तो यहां से यहां तक की दूरी कितनी पुदर्शित हो रही है? एक गज की. तो इसको हम फिट में करेंगे तो क्या करेंगे? तीन भागों में अगर हम बाढ़ देंगे. ठीक है? तो यह हो जाएगा जीरो है ही. एक, दो, तीर, क्या हो जाएगा? फिट. तो इस प्रकार से हम आप देखते हैं कि हम एक साथ गज और फिट की दूरी पाढ़ देंगे. इसको बनाने के लिए जैसा आप लोग फिगर देखना है. अगर फिगर के अंसार आप बनाना चाहें, तो इसको बीच में, समान दूरी पे. बीच में एक दम समान दूरी पे क्या करें? आप एक रेखा की सकते हैं और इसको एक-एक बॉक्स कलर कर सकते हैं. ठीक है? एक-एक को छोड़ कर आप कलर कर सकते हैं. तो जिससे क्या होगा? ये देखने में सुन्दर लगेगा और आपको दूरी पढ़ने में भी आसानी होगी. ठीक है? तो दूरी पढ़ने में भी आसानी होगी. जिसमान को जैसे हमने नीचे लिखा है, इसको आप लोग ऊपर भी लिख सकते हैं. ठीक है? तो ये हो गया गज और फिट तो इसके सारे हम गज और फिट की दूरी पढ़ सकते हैं अब हमें जो दूसरा पढ़णा है वह ना हमें मीटर और डेसी मीटर क्या पढ़ना है कि हम मीटर और डेसी मीटर की भी दूरी पढ़ने के लिए मापने की रचना करनी है तो आए देखते हैं तो इस प्रदस्तिक भी निके इसाब से क्या होगा मालचित पर एक सेंटीमीटर की दूरी प्रदस्तित करेगी धरातल के 36 cm ठीक है तो इस cm को हम मीटर में बदल दे क्योंकि हमको दूरी पढ़नी है मीटर और डेसी मीटर में तो अगर आप इस cm को मीटर में बदलेंगे तो क्या हो जाएगे 0.36 meter क्योंकि 1 meter में 100 cm होते हैं अब 1 cm की दूरी पदरसित करेगी 0.36 6 meter को तो 15 cm कितने प्रदरसित करेगी आप अगर इसमें बुड़ा कर लेंगे तो यह आजाएगा 5.4 meter मांचित पर 15 cm की दूरी धरातल पर पांदस्वों चार मीटर की दूरी को प्रदरसित करेगी अब हमने सुगार में ध्यांदीजी हमने बताया था कि जब भी हम मापनी की दूरी लेंगे वह हमेसा पूरांक मिलेंगे वह हमारे लिए असा हो लेकिन यहां पे संख्या पूर तो है नहीं 5.4 meter है तो हम इसके निकटता मान को ले लेते हैं ठीक है 5.4 की निकटता मान को ले लेते हैं सकते हैं अब इस हिसाब से आईए फिर इसको हमें कनोट करना पड़ेगा चुकि 5.4 मीटर की धरातल ये दूरी प्रदर्स्थित करता है मांचित पर 15 cm की दूरी ठीक है तो 5 मीटर कितने को प्रदर्स्थित करेगी तो 15 में अगर आप 5 का गुड़ा कर देंगे और 5.4 से भाग देंगे तो आपका आएगा 13.88 cm यानि 5 मीटर की दूरी क्या करेगी 13.88 cm की दूरी धरातल के 5 मीटर की दूरी को प्रदर्सित करेगी अब ये समस्या हमारे लिए इस लिए आ रहे है क्योंकि हमें एक ही प्रदर्सक भिन्द पे हमको गज और फिटकी विद्यसना करने है और मीटर और डेसी मीटर की भी रचना करने है तो इस प्रकार से अब हम क्या करेंगे इस 13.88 cm की रेखा खीचेंगे जो क्या करेगी 5 मीटर की दूरी को प्रदर्सित करेगी अब आगे स्लाइब में देखते हैं अब अभी इसके पहले आपने देखा हमने बताया था आपको कैस से गज और फिटकी रचना हो रही है अब उसी के नीचे हमको दूसरी जो मापनी है मीटर और डेसी मीटर इसकी रचना करने है हमने अभी देखा कि 13.88 cm की दूरी दर्सा रही है धरातल के 5 मीटर तो हम क्या करते हैं इसकी रचना तो भी हमने कर ली थी अब हमें 13.88 cm की एक लंबी रेखा खीशनी होती है लेकिन तुलनात्मक मापनी बनाते समय एक चीज आपको ध्यान लखना है जो आपको यहां सेखना है कि जो हमने इसके पहले मापनी क की रचना की है उस जीरो के ठीक नीचे उस जीरो के ठीक नीचे इस दूसरी मापनी के प्रथम विभाग का जीरो रहे है यह चीज यहां पर आपको ध्यान देना है जो हमने पहली मापनी की रचना की है जिस भी पहली अगर हम इसका करते तो इसका इसका करते तो इसका इसका जो प्रथम विभाग है, जो जीरो है, उस जीरो के एकदम ठीक सीध में, जो दूसरी मापनी हम रचना करेंगे, उसका भी जीरो रहेगा, इसी कारण से इसको तुलनात्मा मापनी कहते हैं, अगर ये जीरो के नीचे जीरो नहीं रहेगा, तो ये स्वतंतर रूप से भी साधा इसलिए हमको इस जीरो के ठीक नीचे अगला जीरो रखना होता है, तभी ये आपकी तुलनात्मा मापनी होगी, तो इस प्रकार से हम इसका भीभाजन करते हैं, यह आपकी दच्छता पे नेभर करता, जब आप इसका बार बार प्रक्टिस करेंगे घर पे, तब आप इसको अच्छे से पर ले जाएंगे, तो इसके ठीक नीचे, तो हम क्या करते हैं, 13 दस्मूडों, 8,5 cm की रेखा कीचेंगे, ठीक है, जो क्या करेगी, 5 मीटर की दूरी को दिखाएंगे, कितने मीटर की दूरी, 5 मीटर, अब इसको हम क्या करेंगे, 5 बराबर भाग में बाड लें है, इस प्रकार से हम को यह रेखा की चनी है, कि इस 0 के स्ठीक सीव में हमारा इसका पहला भी भाजन आए, ठीक है, तो 1, 2, 3, 4, और यह पाज है, ठीक है, यह यहाँ कर जाएगा 0, यह आपकर जाएगा 1, यह आपकर जाएगा 2, यह जाएगा 3, यह जाएगा 4, क्या मीटर, ठीक है, जैसा कि आप इस चित्र में देख पा रहे हैं, ठीक है, और फिर, अब हमें क्या करनी है, यह तो हमने मीटर की रचना कर दी, अब हमको दूसरी जो दूरी पढ़नी हो, डेसी मीटर की, तो इसका जो उप विभाग होगा, उस उप विभाग को हमें क्या करना, चुक कि पूरी रचना कर लेते हैं जो भी इसके उपर आप जो भी दूरी लेगे ये आप हमेशा ध्यान देंगे कोई समान दूरी हो देखने में भी आकरसर लगे और दूरियां समान होगी तो महापक आपका अच्छा बनेगा और अच्छा लगे है ठीक है तो इसको क्या करते हैं दस भाग में बाद दोते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाओ और दस तो यह क्या दिखाएगा आपका अब इसको आप जिसे जीरो हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ वरी हो जाएगा आपका 10 डेसी मीटर इसको इसलिए हम ने एक एक अंतराल पे लिखा है क्योंकि देखने में अच्छा लगे क्योंकि यह जादे हम मान को लिख देएगे तो वह बहुत धना भी हो जाएगा और देखने में आपका आपका अच्छा नहीं लगेगा इस प्रकार से आपकी देखने कि तुम आफना मापनी में चू की सब का आर्या पें की है आर्या यानि मांचित की दूरी और धरहतल की वास्थी दूरी का अनुपाद का एक ही है इसलित और गज डेकम और मीटर में भी दूरी पढ़ सकते हैं इन दोनों की कर सकते सकते हैं तो इस प्रकार से इन मापनियों की सहाथा से हम क्या करते हैं मांचित पे इस आरैखही बिदग के द्वारा मांचित पे इसका अंकन करते हैं अगला इसके आगे विक़्व मापनि की चर्चा हम अगले लक्षर में कराने, बदो दन्म आवारा